हेलो फ्रेंड्स, मैं मनोज कुमार फिर से स्वागत करता हूं आपका अपने चैनल पर। दोस्तों, आज एक बहुत छोटी सी बात को हम डिस्कस करने वाले हैं। किसी भाई ने पिंग करके, चैट करके एक क्वेश्चन पूछा है कि सर किसी भी कंपनी के अंदर कौन-कौन सी jobs होती है वो हमें आप बताइए। वैसे तो मेरे भाई इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता है कौन-कौन सी job होती है, फ़र्क पड़ता है तो इस बात से कि हम किस पोजीशन पे या किस लोकेशन पे job करते हैं। लेकिन क्योंकि किसी भाई ने ये क्वेश्चन पूछा है तो डेफिनेटली हम इसका आंसर जरूर देंगे। दोस्तों, किसी कंपनी के अंदर कौन-कौन सी jobs होने वाली है ये डिपेंड करता है मेरे कंपनी के नेचर ऑफ बिजनेस पे। अब ये नेचर ऑफ बिजनेस क्या है इसको पहले समझ लेते हैं। नेचर ऑफ बिजनेस है कि मेरी कंपनी में किस तरीके का काम होता है, उस काम के बेसिस पे ही मैं ये डिसाइड करूंगा कि मुझे कौन-कौन से employee चाहिए। एग्जाम्पल की बात करते हैं। फॉर एग्जाम्पल कोई कंपनी है कॉल सेंटर की, लेट से एग्जाम्पल लेते हैं, कोई कॉल सेंटर है, कॉल सेंटर भी डेफिनेटली एक कंपनी होगी जो एम्प्लॉयज़ को हायर करेगी। अब वहां पे किस तरीके की jobs होंगी, वहां पे केवल और केवल एक दो तरीके की ही जॉब प्रोफाइल बनेंगे। लाइक कोई एडमिन हो सकता है जो कैब की फैसिलिटी देगा मेरे उन एम्प्लॉयज़ को जिनको वो पिक एंड ड्रॉप की फैसिलिटीज देगा, तो एक एडमिन हो सकता है। सिक्योरिटी गार्ड की वहां पे jobs हो सकती हैं, सिक्योरिटी वाले की कुछ jobs हो सकती हैं, और पेनेट्री वाले मतलब जो कॉफ़ी टी जो एम्प्लॉयज़ के खाने पीने का ध्यान रखते हैं वो कुछ एक jobs हो सकती हैं, ऑफिस बॉय की jobs हो सकती हैं। ये तो हुआ लोअर ग्रेड का प्रोफाइल जिनकी वहां पर ज़रूरत हो सकती है। और किसकी, क्योंकि कॉल सेंटर है, कॉलिंग होगी तो डेफिनेटली कॉल करने वाले बंदों की जिनकी कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छी होंगी ऐसे बंदों की वहां ज़रूरत होगी। तो नेचर ऑफ बिजनेस हुआ मेरे कॉल सेंटर का कि वहां पर कॉलिंग मेरा प्रायोरिटी का काम है, कॉलिंग वाले काम को सपोर्ट करने के लिए ही मुझे टैक्सीज चाहिए जो बंदों को लेके आएंगे। कॉलिंग के काम के लिए ही मुझे एम्प्लॉयज़ के खाने पीने का कि उनको कब कॉफ़ी, कब टी, कब स्नैक्स, क्या देना है क्या नहीं देना है, कब फूड देना है, तो उन चीज़ों के लिए पेनेट्री वाले की job हो गई, उन चीज़ों के लिए ऑफिस बॉय वाले की job हो गई। तो ये कंपनी का नेचर जो होगा उस पर डिपेंड करता है मेरा कि कौन-कौन से जॉब प्रोफाइल होंगे। एक लेमैन टर्म में बेसिक सा आर्किटेक्चर मैंने बोर्ड पे बनाया है, इसको समझते हैं। इसमें मोस्ट ऑफ द jobs मेरी कवर होंगी, जिसमें बेसिक से सिक्योरिटी गार्ड से लेकर के अपर प्रोफाइल तक का जो भी होगा सारे के सारे प्रोफाइल की इंफॉर्मेशन हम एक ही बोर्ड पर एक ही वीडियो में जान पाएंगे। सो दोस्तों एक बार बोर्ड पे चलते हैं, थोड़ा सा और डिटेल में समझने की कोशिश करते हैं और पूरे सिनेरियो को बिल्कुल लेमैन टर्म में समझेंगे। रीजन है कि किस तरीके से कंपनीज काम करती है, कैसे jobs वहां से निकलती हैं। तो चलते हैं बोर्ड पे। एक्स वाई जेड लेट से मेरी एक कंपनी है, बट ऑब्वियस है भाई, कंपनी होगी तो कंपनी में एक तो रिसेप्शन होगा ही होगा। अगर मैं कंपनी में एंटर करूं तो सबसे पहले मुझे रिसेप्शन ही मिलेगा, तो रिसेप्शनिस्ट की जॉब वहां पर होगी। तो रिसेप्शनिस्ट एक प्रोफाइल हो सकता है, रिसेप्शन के profiles हो सकते हैं। रिसेप्शन से भी पहले की बात करूं तो जहां से आपने एंटर किया है वहां पर आपको सिक्योरिटी गार्ड जरूर मिला होगा, तो सिक्योरिटी गार्ड्स के वहां प्रोफाइल हो सकते हैं। पार्किंग में आपने अपनी गाड़ी, अपनी बाइक वहां पे पार्किंग में लगाई होगी, तो मे बी वहां पर पार्किंग में जो आ, आपकी सर्विसेज होती हैं कि आपकी पार्किंग ऑटोमेटिकली ड्राइवर वहां पे पार्क कर दे, अगर इस तरीके की सर्विसेज कंपनीज ने प्रोवाइड की हुई हैं तो डेफिनेटली पार्किंग बॉयज की वहां पर profiles होंगे। ये सारे के सारे मेरे एडमिन्स के अंदर आते हैं, हम डिटेलिंग में जरूर बात करेंगे। अब रिसेप्शन पे आ गए, रिसेप्शन पे हमारी रिसेप्शनिस्ट की जॉब हो गई, ये भी एडमिन के अंदर होते हैं। भाई बट ऑब्वियस है कंपनी किससे मिलके बनती है? कंपनी बनती है एम्प्लॉयज से मिलके। एम्प्लॉयज में रिसेप्शनिस्ट भी हो सकता है, एम्प्लॉयज में आपका ऑफिस बॉय भी हो सकता है, एम्प्लॉयज में कोई स्वीपर भी हो सकता है, एम्प्लॉयज में कोई गार्ड भी हो सकता है, एम्प्लॉय में फील्ड बॉय भी हो सकता है, कुरियर बॉय भी हो सकता है, कोई भी बंदा कंपनी का एम्प्लॉय हो सकता है। तो सभी को मिला करके, मेजोरिटी ऑफ पर्सन्स को मिला करके मेरी एक कंपनी मिलके बनती है। तो चलते हैं एक एक department की बात करते हैं, समझते हैं कि किस तरीके की jobs को हैंडल करने के लिए कौन-कौन से department कंपनीज के अंदर होते हैं। दोस्तों अपनी नॉलेज के हिसाब से मैंने कुछ यहाँ जरूर लिखे हैं। बहुत सारे department, इनके अलावा बहुत सारे डिपार्टमेंट्स होते हैं, डिपेंड करता है किस पे, जैसा मैंने पहले बताया नेचर ऑफ बिजनेस पे। कंपनी का नेचर ऑफ बिजनेस क्या है, कंपनी के काम करने का तरीका क्या है, कंपनी किस चीज में काम करती है, कंपनी किस चीज में डील करती है, उस हिसाब से ही department, jobs एंड profiles मेरे होते हैं। तो बट ऑब्वियस है कि कोई भी कंपनी होगी तो वहां पे एम्प्लॉयज होंगे, तो employee की चीजों को हैंडल करने के लिए वहां पर एक H R department, human resource, H R department वहां पर होगा ही होगा। आप उस चीज का कुछ नहीं कर सकते, वहां पे एचआर department होगा ही। कंपनीज की सैलरी कैसे बननी है, क्या उनके एक्सपेंसेस हैं, क्या उनके रिम्बर्समेंट है, कैसे उनका आईटीआर कटना है, क्या उनको पेमेंट जानी है, कब उनकी सैलरी जानी है, कितने लीव बचे हुए हैं, कितने पेड लीव बचे हुए हैं, सारी डिटेलिंग को मेंटेन करने के लिए मेरा होता है एचआर। ठीक है दोस्तों, एचआर के बाद दूसरा department आता है एडमिन। अब एडमिन department अपने आप में ही एक इतना वाइड department है कि इसका एंड he नहीं होता। जो प्रोफाइल किसी भी चीज के अंदर नहीं आता वो ऑटोमेटिकली एडमिन के अंदर काउंट होता है। रीजन देखिए, आप खुद ही देखिए, एडमिन के अंदर सबसे पहले आप गाड़ी लेके आए तो पार्किंग में जो बंदा आपको मिला, जिसने आपकी गाड़ी पार्क कराई, वो बंदा भी आपका एडमिन में काउंट होगा।
फील्ड बॉय, कंपनी का कोई भी सामान अगर एक लोकेशन से दूसरी लोकेशन पे किसी भी पर्पज से भेजा जाता है तो कंपनी उस प्रोफाइल के लिए भी अपने पास एक दो, डिपेंड करता है कंपनी का कैसा बिजनेस है, एक दो दस बीस पचास जैसा भी बिजनेस है उस हिसाब से रिक्वायरमेंट के बेसिस पे अपने पास फील्ड बॉय जो बाइक्स या गाड़ी या किसी भी तरीके से एक सामान को दूसरे लोकेशन तक पहुंचाते हैं या दूसरी लोकेशन से अपने ऑफिस में लेके आते हैं, तो फील्ड बॉय की नौकरीज वहां पे होती हैं। सिक्योरिटी, सिक्योरिटी के अंदर दो प्रोफाइल होते हैं, दो से भी ज्यादा होते हैं वैसे तो। एक होते हैं गार्ड के प्रोफाइल, जो गार्ड्स आपको मिलते हैं आपके गेट पे होते हैं, कंपनी के एंट्रेंस गेट पे होते हैं, कंपनी की पार्किंग में भी एक दो गार्ड विजिट करते रहते हैं। बाउंसर्स, बाउंसर भी दोस्तों प्रोफाइल होते हैं। मेजरली आपने बाउंसर्स को देखा होगा पब में, बार्स में, या कहीं पे कोई इवेंट हो रहा होता है तो किसी नेता अभिनेता के साथ आपने बाउंसर्स देखेंगे। बाउंसर्स भी कंपनी के अंदर profiles होते हैं। डिपेंड करता है उसी बात पे कंपनी का काम कैसा है, बाउंसर्स की नीड क्या है। किसी फॉर एग्जांपल लेट से कि आपका कैश डीलिंग का कोई काम है तो आपको सिक्योरिटी की जरूरत पड़ेगी, तो सिक्योरिटी में बाउंसर्स भी हो सकते हैं, रिटायर्ड फौजीज भी हो सकते हैं, या मेरे ऐसे लोग भी हो सकते हैं जिनके पास लाइसेंस अपनी गन्स हो, तो डिपेंड करता है, वो सारी की सारी मेरे सिक्योरिटी के अंदर आते हैं। क्लीनिंग स्टाफ, ऑफिस है तो बट ऑफिस है, टॉयलेट्स वगैरह, फर्श वगैरह क्लीन करने के लिए, या कभी कोई चाय कॉफी या कुछ फैल जाए या कोई और चीज़ हो जाए तो उन चीज़ों को क्लीन अप करने के लिए ऑफिस के अंदर मेल और फीमेल दोनों तरीके का स्टाफ मेंटेन करता है मेरा सिक्योरिटी स्टाफ। और सिक्योरिटी स्टाफ मेरा आता है इसके अंदर एडमिन department के अंदर। अगर कंपनी अपने एम्प्लॉयज को पिक एंड ड्रॉप की फैसिलिटीज देती है तो कैब्स के लिए या बसेस के लिए पिक एंड ड्रॉप्स के लिए मेरे कुछ एक टैक्सी ड्राइवर्स या बस ड्राइवर्स भी कंपनी के प्रोफाइल में आते हैं और वो आता है मेरे एडमिन के। लेट से कोई ऐसी चीज है जो मेरी कंपनी में एम्प्लॉयज के लिए यूज होती है, लेट से कॉफी पैकेट्स हो गए, शुगर के पैकेट्स हो गए, या कुछ और आपका ब्रेकफास्ट कंपनी सर्व करती है या डिनर करती है, लंच करती है, तो उन चीज़ों को मेंटेन करने के लिए पेंट्री होती है। पेंट्री के अंदर भी पेंट्री जो बॉयज़ होते हैं उनकी भी प्रोफाइल मेरे किसके अंदर आते हैं, एडमिन के अंदर ही आते हैं। दोस्तों जितने भी मेरे ऐसे प्रोफाइल जिनको एक्चुअली कहीं फिट नहीं किया जा सकता है या नहीं कर सकते हैं, कुरियर बॉयज हो गए या कोई भी आप कोई भी ऐसा प्रोफाइल जो कहीं और सेट नहीं होगा किसी और department, वो सारे के सारे मेरे एडमिन department के अंदर ही आते हैं। आगे बात करते हैं फाइनेंस की। आईटी की बात हम बाद में करेंगे। आईटी जरूरी नहीं है कि हर कंपनी के अंदर आईटी हो। कंपनी का आईटी की जगह मैन्युफैक्चरिंग कंपनी हो सकता है, तो वहां पर मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स, वहां पर supervisor, senior supervisor, developers, labour, वो सारे यहाँ पे हो सकता है। बट क्योंकि मैं आईटी कंपनी से जुड़ा हुआ हूं तो यहाँ पे मैं बताता हूँ आईटी के अंदर फिर दो प्रोफाइल हो जाते हैं, हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर। सॉफ्टवेयर को कई बार टेक भी कहा जाता है कि टेक पूरा एक department है।
हार्डवेयर के अंदर फर्दर फिर प्रोफाइल हो जाते हैं कि हार्डवेयर है तो बट ऑब्वियस है कि हार्डवेयर कभी ना कभी बहुत सारे लैपटॉप्स होंगे, बहुत सारे कंप्यूटर्स होंगे, बहुत सारे प्रिंटर्स होंगे, बहुत सारे इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस होंगे। वो सारी की सारी चीज़ें अगर कभी रिपेयर होती हैं, ख़राब होती हैं, स्क्रैप होती है या नई परचेज की जाती है, तो उसके लिए मेरा हार्डवेयर में स्टोर में एक स्टोर मैनेजर होता है जो इन चीज़ों को मेंटेन करता है। परचेजिंग के लिए भी एक स्टोर परचेजर होता है जो परचेज करता है, तो ये भी profiles मेरे होते हैं कंपनी के अंदर। उसके बाद अगर सॉफ्टवेयर की टेक की बात करूँ तो इसमें तो बहुत वाइड है दोस्तों, कोई एंडलेस है, डिपेंड करता है डिफरेंट डिफरेंट टेक्नोलॉजीज और डिफरेंट डिफरेंट सॉफ्टवेयर्स पे ये department मेरे बाइफर्केट हो जाते हैं। मैंने कुछ एक डिपार्टमेंट्स यहाँ पे लिखे, लेट से कि जो एक मेरा टेस्टिंग का department है जिसको क्यूए बोल सकते हैं, क्वालिटी एनालिसिस का, तो उसमें खुद में अपनी एक बहुत बड़ी टीम होती है, क्यूए की एक बहुत बड़ी टीम होती है जो हर एक चीज़ को टेस्ट करती है। डेवलपर्स होते हैं, टेस्टर्स होते हैं। फॉर लेट से कोई डिजाइनिंग का काम होता है आपके यहाँ पे, लेट से रियल एस्टेट है तो आप पहले से एक पूरा आर्किटेक्चर बनाते हो, पूरा एक पूरा का पूरा आर्किटेक्चर आपने कई बार देखा भी होगा कि पहले से ही आपका प्रोजेक्ट लॉन्च नहीं होता, लेकिन आपका प्रोजेक्ट लॉन्च होने के बाद कैसा दिखेगा ये फोटो प्रोजेक्ट पे लगी होती है। तो वो डिजाइनर्स होते हैं जो अलग-अलग टेक्नोलॉजीज में काम करके, अलग-अलग सॉफ्टवेयर पे काम करके अपनी एक डिग्री हासिल करते हैं। वो सारे के सारे डिजाइनर्स मेरे डिजाइन करते हैं उन चीज़ों के लिए। फोटोग्राफी का भी काम हो सकता है, लेट से कि आप कुछ परचेज कर, आप कुछ सेल करते हो, आप पहले कोई प्रोडक्ट लेते हो, फिर उसका फोटोग्राफ लेते हो, फिर कहीं अपलोड करते हो, फिर सेल करते हो, तो फोटोग्राफर का भी एक प्रोफाइल होता है कंपनीज के अंदर। फाइनेंस, बट ऑब्वियस है कंपनी, अगर कंपनी बोला जा रहा है तो जरूर वहां पर पैसे का लेन देन की क्या कहानी है, किस अकाउंट में, अकाउंट से मेरा मतलब ये सैलरी वाला या मेरा सेविंग या मेरा बैंक अकाउंट नहीं है दोस्तों, ये अकाउंट है जो कंपनी की बैलेंस शीट बनाने में यूज होते हैं। ये अकाउंट्स में किसमें क्रेडिट होता है, किसमें डेबिट होता है, क्या चीज़ इन हो रही है, क्या आउट हो रही है, उन चीज़ों को मेंटेन करने के लिए मेरा अकाउंट्स department या फाइनेंस department इसको बोल सकते हैं। ट्रेजरी, कंपनी का जुड़ा हुआ पैसा कहाँ इन्वेस्ट करना है, कैसे उसके शेयर्स मार्केट में उतारने हैं, नहीं उतारने हैं, वो सारी की सारी चीज़ें मेरी ट्रेजरी department को पास होती हैं कि किस बैंक के साथ कोलैब करके इनको एफडीज करनी है, कहाँ पर फिक्स डिपॉजिट करने हैं, कहाँ पर कितना इन्वेस्ट करना है, वो सारा काम मेरा ट्रेजरी department देखता है। लीगल department, कंपनी जरूर जब भी कोई अच्छा काम, सीधी सी बात है, कोई भी चीज़ अगर ठीक तरीके से भी चलती है तो भी नोइंगली या अनोइंगली कुछ ना कुछ गलत ज़रूर होता है। कंपनी के कोई भी लीगल कोई भी चीज़ें हैं उनको डील करने के लिए लीगल department होता है। लेट से कोई कंपनी लैंड में डील करती है तो आप जानते हो कि ज़मीन के लेन देन में खुद में ही अपने आप में कितनी हाई तौबा होती है, रजिस्ट्री होनी है, उसके साइन चाहिए, इसके साइन चाहिए, ये पेपर मिसिंग, वो पेपर मिसिंग, उसकी लीगल ज़मीन ले ली, उसका इलीगल काम हो गया, ये हो गया, उसको पैसे नहीं मिल रहे, उसको मुआवजा नहीं मिल रहा है, इन चीज़ों को हैंडल करने के लिए legal department depends upon the nature of a business of any company, तो ये लीगल department होता है। उसके बाद आपकी कंपनी अगर कोई सपोर्ट या कोई service प्रोवाइड कर रही है तो उसके लिए कॉल सेंटर या कस्टमर सपोर्ट नाम का भी एक department होता है। आपकी कंपनी के मेंटेनेंस के लिए इलेक्ट्रीशियंस वगैरह होते हैं, वो मेरे एडमिन के अंदर आते हैं। तो दोस्तों डिपेंड करता है कि कंपनी का नेचर ऑफ बिजनेस क्या है, उसी हिसाब से उसमें डिपार्टमेंट्स ब्रेक होंगे, उसी हिसाब से उसमें प्रोफाइल ब्रेक होंगे, उसी हिसाब से उसमें jobs निकलेंगे। तो मुझे लगता है इन जनरल एक क्राइटेरिया, इन जनरल एक छोटा सा डिस्कशन मैंने आपको जरूर दे दिया है, थोड़ा सा ब्रीफ जरूर कर दिया है कि एक कंपनी के अंदर क्या क्या चीज़ हो सकती है, कौन कौन से प्रोफाइल हो सकते हैं, कौन कौन सी jobs निकल सकती हैं और ये किस चीज़ पे डिपेंड करता है, ये तो आप बखूबी जान गए होंगे। कंपनी किस तरीके का काम करती है इस पे डिपेंड करता है। सो दोस्तों अगर एक छोटा सा एग्जांपल कि कौन कौन सी कंपनीज में किस किस तरीके की jobs होती हैं या होनी चाहिए या हो सकती हैं, इसका आंसर आपको मिल गया हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कीजिएगा, सो that हम इसी तरीके से आपके लिए छोटी-छोटी और लेमैन टर्म वाले डिस्कशंस की वीडियो लगातार बनाते रहें और आगे बढ़ते रहें। दोस्तों फिर से मुलाकात होगी एक नए वीडियो में एक नए कंसेप्ट के साथ, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।